हेलो फ्रेंड, मैं से कहते शाम gh knowledge pro में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। तो आप लोगों का काफ़ी दिन से कमेंट आ रहा था OSSTET student जो हैं, जो OSSTET देने वाले हैं, तो इस वीडियो में और एक चीज़ बता दूं, जो OSSTET देने वाले हैं उनके लिए भी ये वीडियो है, और जो OSSTET qualify कर चुके हैं CBT देने वाले हैं, यानी कंट्रैक्ट टीचर पाने से पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देने वाले हैं, तो उनके लिए भी हिंदी का ये वीडियो है। तो दोनों के लिए मान लो ये वीडियो बन रहा है, ठीक है। तो आपका काफ़ी दिन से कमेंट आ रहा था कि आ, जो है आ, भरत महिमा पे जो है वीडियो बनाया जाए। मैं आपको पहले भी बोला था कि भरत महिमा जो है एक बहुत बड़ी कविता है, और उस पर अगर वीडियो बनाता हूँ तो कम से कम आठ दस वीडियो बनाने पड़ेंगे, जो बहुत टाइम लगेगा, और मैं भी अपनी ड्यूटी करता हूँ, फिर आपके लिए थोड़ा बहुत टाइम देकर वीडियो बना देता हूँ। तो कुछ दिन से कमेंट आने लगा कि सर सारांश ही बता दीजिए। तो चलिए, आप लोगों का तो बहुत प्यार मिल रहा है यूट्यूब पे, तो मैं आप लोगों को सारांश बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो और कई कमेंट बच्चे कर रहे थे कि सर अगर आप पहले से बनाते आपका व्यू बहुत अच्छा होता। तो ये व्यू पाना ये कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे चैनल जिस समय मैं बनाया था, मेरा मकसद ये नहीं था कि इससे जो है पैसा कमाया जाए, बस उस समय जो है बच्चों को पढ़ाने में परेशानी हो रही थी, नाइन टेन के बच्चों को, तो इसलिए मैं बना दिया। फिर टेन पास करने के बाद बच्चे जो है प्लस टू में हिंदी लेने बोल रहे थे, तो फिर प्लस टू हिंदी का बनाने लगा। इसके बाद भी प्लस टू हिंदी का वीडियो बनाऊंगा, और उसके बाद जो है आपका OSSTET आ गया। तो OSSTET video बनाने का मेरा एक ही मकसद था। आप लोग और एक चीज़ आपको बता दूं कि अब तक मैंने कोई सिंगल मनी इस यूट्यूब से नहीं कमाया है। काफ़ी लोगों को भ्रम होगा कि ये जो है चैनल मोनिटाइज है और कमा ये, आ, तो यूट्यूब के गाइडलाइन को भी कुछ मानना पड़ता है, यहाँ पर इतना डिस्कस नहीं कर सकता। बस आप ये समझिए कि कम से कम जो है अगस्त से ये चैनल चल रहा है और कोई जो है मुझे कुछ भी अब तक नहीं मिला है। चलिए, तो इसका मकसद यही था कि मैं बच्चों तक कैसे टीचिंग पहुंचा सकूं, और OSSTET video इसलिए बना रहा हूं, जिस समय मैं OSSTET prepare हो रहा था, जिस समय मैं OSSTET exam देने वाला था, तो मुझे काफ़ी मेहनत से बहुत सारा वीडियो खोजना पड़ता था, बुक्स फॉलो करना होता था, गाइड फॉलो करना होता था। तो उस समय मुझे भी काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता था। तो अब मैं बस सोच रहा हूँ कि आपको कोई परेशानी ना होना पड़े, थोड़ा बहुत आप आपकी परेशानी को दूर कर सकूं। वीडियो बनाने का मेरा यही मकसद है कि आपको आसानी से थोड़ा बहुत जितना हो सकता है, मुझे मुझसे जितना हो सकता है उतना सामान आप तक पहुंचा सकूं, यही मेरा मकसद है। कोई इससे ज़्यादा पैसा कमाना, ऐसे पैसा कमा देना, आ जाएगा पैसा, ऐसा मेरा मकसद नहीं है। बस टीचिंग आप लोगों तक पहुंचा, और व्यू आप अगर अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं उन्हें भी हेल्प मिलेगा, और व्यू तो खुद ब खुद आप कमेंट करते हैं, यही बहुत अच्छा लगता है मुझे। चलिए, वीडियो को लाइक तो बनता है, कमेंट आप वीडियो देखने के बाद करें, ठीक है।
क्योंकि ना अच्छा लगता हो वहाँ पर कमेंट कर सकते हैं, कुछ अगर डाउट हो कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भरत महिमा, देखिए इसका मैं सारांश बता रहा हूँ, क्योंकि एक एक चीज़ बताना, एक एक चीज़ के एक एक पद को व्याख्या करना काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो इसलिए मैं इसका सारांश बता रहा हूँ। पेशेंस रखिए थोड़ा बहुत, ठीक है, क्योंकि एक आ, पूरा कंप्लीट कविता जो है बहुत बड़ी है, बहुत सारे पद हैं, तो उसका सारांश भी कुछ समय तो लगेगा ही। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये उस संदर्भ में लिखा गया है। सबसे पहले इसके संदर्भ को समझते हैं। जिस समय क्या होता है न, रामचंद्र जी जो हैं, राम जी वनवास को चले जाते हैं और उनको मनाने के लिए भरत जी निकलते हैं चित्रकूट को, ठीक है। इसका संदर्भ समझिए। अगर आप पेन, हाँ पेन का भी हमेशा लेकर बैठिए क्योंकि नोट्स बनाना है, ठीक है। तो भरत जी जो है चित्रकूट निकलते हैं, याद रहे कहाँ निकलते हैं, चित्रकूट। क्वेश्चन ऐसे आता है, ठीक है। भरत जी निकलते हैं चित्रकूट किसको मनाने के लिए, न रामचंद्र जी को मनाने के लिए जाते हैं। रामचंद्र, लक्ष्मण और सीता ये तीनों वन में गए, तो उनको मनाने भरत जी निकलते हैं चित्रकूट को। यहाँ से जो है कविता का आरंभ होता है और जाकर मिलते हैं, वहाँ जो है कविता का समाप्त होता है। तुलसीदास द्वारा लिखित इस कविता जिसका नाम है भरत महिमा, ठीक है, समझ पाए। तो भरत जी जो जाते हैं कहाँ को, चित्रकूट जाते हैं राम जी को मनाने के लिए, वहाँ से उनको वापस लाने के लिए। तो रास्ते में क्या कुछ खाने का सामान तो नहीं लेकर जाते हैं, तो रास्ते में केवल जो है फलाहार करते हैं, फल खाते हैं और जहाँ भी मुनि ऋषि का आश्रम मिलता है वहाँ उन्हें प्रणाम करते हैं, आश्रम में जाते हैं। और जहाँ देवताओं का मंदिर मिलता है वहाँ जो है देवताओं के मंदिर में जाते हैं। तो ऐसे करते करते आगे बढ़ते हैं, केवल फलाहार करते हुए, केवल फल खाते हुए जो है आगे बढ़ते हैं। और रास्ते में महिलाएं जो हैं भरत जी को देखती हैं, भरत जी और उनके साथी जो थे उनको महिलाएं देखती हैं। शत्रुघ्न थे उनके साथ में, शत्रुघ्न थे कौन, जो भरत जी के भाई थे। तो शत्रुघ्न भरत जी जाते हैं, महिलाएं देखकर आपस में बातचीत करती हैं कि भरत की प्रशंसा करते हैं कि ऐसा भाई, भरत जैसा भाई कहाँ मिले। हम तो भरत को देखकर, महिलाएं बोलती हैं कि भरत को देखकर आज हम धन्य हो गए, हमारे जन्म लेने का मानो एक मकसद पूरा हो गया कि हमने भरत जी को देख लिया। ऐसे महिलाएं आपस में बातचीत करती हैं और महिलाएं कहती हैं कि ऐसे इतने अच्छे भरत जी हैं, ऐसे पुत्र का कैकेयी के कोख से जन्म लेना ये ठीक नहीं है। क्योंकि कैकेयी कैकेयी जो है भरत जी की माता जी, आपको ये हिस्ट्री पता है कि भरत जी को सिंहासन में बिठाया था और राम जी जो है वनवास चले गए थे। तो महिलाएं क्या कहती हैं ना, उन्हें दुख है, महिलाएं को, महिलाएं जो है उन्हें दुख है, ऐसे गुणवान पुत्र का कैकेयी की कोख से जन्म लेना नहीं चाहिए था। वो भरत जी के दर्शन से स्वयं को धन्य मानती हैं और परस्पर वार्तालाप करती हैं कि ऐसे इतने अच्छे पुत्र का, ऐसे गुणवान पुत्र का कैकेयी से कोख से आ, क्या है न जन्म लेना जो है कैकेयी से कोख, कोख से जो है जन्म लेना नहीं चाहिए था। और भरत जी जो है ये सारी महिलाएं के बात सुनती हैं और छोटो, छोटे भाई जो है भरत जी के छोटे भाई शत्रुघ्न सहित भरत जी को देखकर हम सब भी आज धन्य स्त्रियां की गिनती में आ गई हैं। कौन कहती हैं? जो स्त्रियां वहां देखती हैं भरत जी को बोलते हैं हम शत्रुघ्न सहित भरत जी को देखकर आज हम भी जो है उस धन्य स्त्री की गिनतियों में आ गई हैं। अर्थात भरत जी के कोई कहती है कि इसमें रानी का भी दोष नहीं है, और कोई कोई क्या कहती है, कोई कोई स्त्रियां कहती है कि ऐसे गुणवान पुत्र का कैकेयी से की कोख से जन्म लेना ठीक नहीं है, और कोई महिला कहती है इसमें रानी कैकेयी का भी कोई दोष नहीं है, ये सब विधाता किया है, क्योंकि अगर रानी कैकेयी से गोद से भरत जी जन्म नहीं लेते फिर हमें जो है आज दर्शन कैसे मिलता। तो ऐसे बोलती हैं कि ऐसे विधाता ने किया है। तो रामचंद्र जी सॉरी भरत जी जो है ये सारी बात सुनते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अपने गुणों सहित श्री रामचंद्र जी के गुण को सुनकर भरत जी जो है क्या है ने उत्साह से आगे बढ़ते चलते हैं। मार्ग में मिलने वाले भील कोल जाति, ठीक है याद रखना, भील कोल जाति के लोग और जो भी सन्यासी, रास्ते में भरत जी को भील कोल जाति के लोग मिलते हैं और जो भी सन्यासी मिलते हैं भरत जी उन्हें प्रणाम करते हैं और राम लक्ष्मण सीता के विषय में पूछते हैं। और एक चीज़ है, जो भी इनको बताता है कि राम लक्ष्मण सीता इस जगह हैं, हमने यहाँ देखा है, यहाँ जाते हुए देखा है, जो भी उनके कुशल मंगल की सूचना देता है भरत जी को वो राम लक्ष्मण और सीता जैसे अति प्रिय लगता है। वो भीलकोल जाति के कोई लोग हों या सन्यासी हों, भीलकोल जाति याद रहे, कभी-कभी प्रश्न आता है कि भरत जी जो है किससे पूछते हैं कि राम लक्ष्मण सीता कहाँ हैं, कहाँ गए हैं, ये सब किससे पूछते हैं? तो भीलकोल जाति से और सन्यासी से पूछते हैं। ठीक है, तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए, आप पेशेंस रखिए, क्योंकि यहाँ जो है मुझे एक कविता है, अगर आठ दस वीडियो होता है कम से कम तीन चार घंटे का वीडियो जो है अब आपको सारांश में मैं समझा रहा हूँ, तो थोड़ा बहुत पेशेंस रखिए। जो प्रिपरेशन कर लिए हैं अगर देखते हैं अच्छे आपका माइंड में रिकॉल हो जाएगा, अगर नहीं पढ़े हैं वो लोग को तो जरूरी है, चाहे सीबीटी टेस्ट देते हो चाहे OSSTET के लिए प्रिपरेशन करते हो। तो भरत जी जो है आगे बढ़ते हैं, पूछते हैं रास्ते में, हाँ, राम लक्ष्मण सीता की कथा जो पूछते हैं, जो लोग कहते हैं कि हमने उनको कुशल पूर्वक कुशल मंगल देखा है, तो भरत जी को मानो वो इतने प्रिय लगते हैं जैसे राम लक्ष्मण सीता वैसे प्रिय लगते हैं भरत जी को। तो भरत आगे बढ़ते हैं, साथ में कौन रहते हैं? शत्रुघ्न और राम के मित्र जिनका नाम है विषाद राज, आप लिख लें। साथ में भरत जी के कौन रहते हैं ना, अपने छोटे भाई शत्रुघ्न हैं और राम के मित्र विषाद राज हैं, विषाद राज, ठीक है, आप लिख लें, इसे पॉइंट करते चलें। राम के मित्र विषाद राज ने उसी समय स्वाभाविक ही सुहावना पर्वत शिरोमणि कामदगिरी दिखाया।
जिसके निकट ही पयस्विनी नदी के तट पर सीता समेत दोनों भाई निवास करते हैं। वे लोग उस पर्वत को देखकर श्री रामचंद्र जी की जय हो ऐसा कहकर दंडवत प्रणाम करते हैं। अचानक क्या दिखाते हैं ने राम के जो मित्र जिनका नाम है विषाद राज, याद रखना, ठीक है, लिख लीजिए। विषाद राज जो है एक पर्वत दिखाते हैं कि देखिए वह पर्वत क्या नाम है न, वह पर्वत का नाम है शिरोमणि कामदगिरी। लिख लें पर्वत का नाम, कभी कभी पड़ता है शिरोमणि कामदगिरी पर्वत। और विषाद राज क्या कहते हैं, देखिए वो पर्वत, देखिए वो पर्वत रहा शिरोमणि कामदगिरी पर्वत, जहां पर बहती है नदी जिसका नाम है पयस्विनी नदी। पयस्विनी, देखिए ये नदी का नाम भी याद रखना, एग्जाम में कभी-कभी आता है। पयस्विनी नदी, जहां पर कौन वास करता है, राम लक्ष्मण और सीता। पयस्विनी नदी, उसके निकट बहने वाली पयस्विनी नदी के तट पर सीता समेत दोनों भाई निवास करते हैं। कौन सी नदी? पयस्विनी नदी निवास करते हैं। वे लोग उस पर्वत को देखकर, और साथ में जो होते हैं शत्रुघ्न होते हैं, विषाद राज होते हैं, और साथ में कुछ प्रजा भी होते हैं, वे लोग जो है उस पर्वत को देखकर इतने खुश हो जाते हैं और वहीं से चिल्लाकर क्या बोलते हैं न, कहते हैं देखकर श्री रामचंद्र जी की जय हो ऐसा कहकर उससे दंडवत करने लगते हैं, वहीं से जो है प्रणाम करने लगते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है न, भरत जी आगे बढ़ते हैं। राम और लक्ष्मण का कोल और भीलों से, कोल और भीलों को पता चला कि राम और लक्ष्मण को कोल और भीलों से पता चला कि भरत सेना सहित आ रहे हैं। इतने में पता चल जाता है, राम जी लक्ष्मण जी को पता चलता है किससे, भील और कोल जाते, ठीक है, पहाड़ी में बसने वाले जाते, भील और कोल याद रखना। उनसे पता चलता है कि भरत जी जो है सेना सहित आ रहे हैं। तो लक्ष्मण के मन में भरत के प्रति शंका उत्पन्न होती है, रामचंद्र के मन में नहीं, लक्ष्मण के मन में भरत के प्रति शंका उत्पन्न होती है कि कहीं भरत जो है यहाँ हमें पराजय करने के लिए, यहाँ हमें अपमानित करने के लिए प्रजा सहित तो नहीं आ रहे। लेकिन रामचंद्र को जो है, रामचंद्र जी को भरत पर अटल विश्वास था। रामचंद्र लक्ष्मण जी को समझाते हुए बोलते हैं, क्या बोलते हैं कि राम लक्ष्मण से कहते हैं अयोध्या के राज्य की बात तो क्या है। बोलते हैं कि तुम्हारे मन में शंका होती है कि भरत जी आते होंगे, ये कंफ्यूजन है ना। राम जी बोलते हैं कि अयोध्या की बात तो क्या, ये अयोध्या के राजा है ना, ये अयोध्या की बात तो क्या, अगर ब्रह्मा विष्णु और महादेव का पद पाकर भी भरत जैसे भाई को राज्य का मद नहीं हो सकता। बोलते ये अयोध्या की बात है, अगर ब्रह्मा विष्णु महादेव का पद भी मिल जाए ना तो भरत जैसा भाई जो है कभी डगमगा नहीं सकता। भरत जैसा भरत जैसा भाई जो है राज्य का मद नहीं हो सकता, उसको राज्य का नशा नहीं हो सकता है। भरत को मैं अच्छे से जानता हूँ, मेरा अटल विश्वास है भरत जैसा भाई कोई नहीं है। ऐसे कहते हैं कौन? रामचंद्र जी जो है कहते हैं, क्योंकि लक्ष्मण के मन में जो है शंका होती है कि भरत कहीं जो है प्रजा सहित हमें अपमान करने तो नहीं आ रहे, कहीं भरत जो है आ, हमें पराजित तो नहीं करने आ रहे हैं, इसलिए जो है भरत जी के मन में शंका होती है। और रामचंद्र जो है बहुत तरह का उदाहरण देकर उन्हें समझाते हैं कि भरत जैसा भाई जो है सत्ता की लोभ कभी उसे डगमगा नहीं सकती, अयोध्या का राज कभी उसे डगमगा नहीं सकता, स्वयं ब्रह्मा विष्णु महादेव का पद भी पाता है तो वो अपने भाई से इतना प्रेम है, उसको ये सारे मद जो हैं कभी डगमगा नहीं सकते। कौन कहते हैं? रामचंद्र जी लक्ष्मण जी को समझाते हैं, क्योंकि लक्ष्मण जी के मन में शंका उत्पन्न होती है। चलिए फिर आगे क्या होता है, बहुत तरह का उदाहरण देते हैं, ठीक है। फिर आगे क्या होता है ने यहाँ भरत जी ने फिर आगे बढ़कर भरत जी पहुंच जाते हैं, कहाँ? आश्रम के निकट पहुंच जाते हैं। तो उससे पहले जो है क्या होता है न, यहाँ भरत जी ने समस्त समाज के साथ पवित्र मंदाकिनी नदी पर जो है स्नान करते हैं। किस नदी पर स्नान करते हैं? जिस समय विषाद राज दिखाते हैं कि ओ रहा कामदगिरी, शिरोमणि कामदगिरी पर्वत, तो उसके बाद जो है वहां भी खबर पहुंच जात, पहुंच जाती है रामचंद्र जी के पास, लक्ष्मण जी सीता जी के पास के जो है भरत आ रहे हैं। तो लक्ष्मण के मन में क्या होता है ना, शंका उत्पन्न होता है और रामचंद्र जी समझाते हैं उनको। तो वहां पर एक नदी है जिसका नाम है क्या नदी, जिसका नाम है मंदाकिनी नदी, ठीक है। ये एक जो है एक उपनदी है गंगा की, गंगा जो है ये सारे से मिलकर बनी है, ठीक है। एक वीडियो में इस पर भी बनाया था कि गंगा जल क्यों पवित्र है, आप पहले इस वीडियो को देख लीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक डाल दे रहा हूँ, या फिर ज्योग्राफी नॉलेज इन आ, हिंदी उस पर जो है देख सकते हैं कि गंगा जल क्यों पवित्र है। आपको मंदाकिनी नदी के बारे में देखने को मिलेगा। पांच प्रयाग जो हैं, जो हिंदू धर्म के हिसाब से जो है पवित्र स्थान माना जाता है, उस पांच प्रयाग जो है कहाँ हैं और किस किस नदी के मेल से एक एक प्रयाग बने हैं, सभी जो है डिटेल्स बताया हूँ। और गंगा नदी का जल क्यों पवित्र है, साइंटिफिक रीजन भी क्या है, केवल हम पवित्र मानते हैं धर्म के हिसाब से, और साइंटिफिक रीजन भी क्या है, कौन से उसमें बैक्टीरियोफेजेस पाई जाते हैं, सारे डिटेल्स में वर्णन किया हूं, आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, पहले इस वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। तो आ, कहा क्या करते हैं न, मंदाकिनी नदी पर स्नान करते हैं भरत जी, सारे प्रजा सहित स्नान करते हैं और आगे बढ़ते हैं केवल निषाद विषाद राज निषाद राज सॉरी जो आ, किसके दोस्त थे, राम जी के दोस्त थे, और अपने भाई शत्रुघ्न को लेकर आगे बढ़ते हैं। सारे प्रजा जो है वहीं रह जाते हैं और भरत जी जो हैं आगे बढ़ते हैं।
भरत जी अपनी माता कैकेयी की करनी को समझकर अपने मन ही मन में कुतर्क करते रहते हैं। कैकेयी की करनी जो है, अपनी माता की करनी के भरत जी को सिंहासन में बिठाना और राम जी जो है वनवास को चले जाना, ये सोचकर भरत जी जो है अपने मन ही मन में कुतर्क करते रहते हैं कि ऐसा ना हो कि राम जी सुने कि भरत आ रहा है, वो वहाँ से जो है जगह छोड़कर दूसरे जगह चले जाएं, जगह चेंज कर दें, या फिर मुझे ऐसा कहें वैसा कहें, मेरी बात ना माने। ये काफ़ी तरह का जो तर्क अपने मन ही मन में करते रहते हैं और अंत में सोचते हैं कि राम जी मुझे जो भी कहें, अपना सेवक समझकर मुझे अपना लें या मुझे जो भी कहें, ये तो कम है। ऐसा सोचकर जो है भरत जी आगे बढ़ते चलते हैं और आगे बढ़ते हैं भरत जी के मेरा उम्मीद करते हैं कि राम जी जरूर मेरा आदर करेंगे। श्री रामचंद्र जी के निवास से वन की संपत्ति ऐसी सुशोभित होती है। भरत जी देखते हैं कि श्री रामचंद्र जी के निवास जहाँ पर निवास करते हैं ऐसी सुशोभित होती है, ऐसा लगता है। कैसा लगता है? यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास ने वर्णन किया है कि कैसा लगता है। न श्री रामचंद्र जी के निवास से वन की संपत्ति ऐसी सुशोभित होते हैं मानो अच्छे राजा को पाकर प्रजा खुशी हो गई हो। ऐसा पता चलता है कि ये जो है एक साम्राज्य है जहाँ रहते हैं, ऐसा प्रतीत होता है। और ऐसा प्रतीत होता है, इतना खूबसूरत प्रतीत, प्रतीत होता है मानो एक अच्छे राजा को पाकर और सारी प्रजा जो है खुशी से हैं। और उसका वर्णन कैसे किया गया है? न सुहावना वन ही पवित्र देश है। वो जो वन वहाँ दिखता है ना, वन समझते हैं वन, और एक कहाँ पर है तत्सत कहानी पे वन है, जो दोनों आदमी बैठकर पेड़ के नीचे बातचीत करते हो, बातचीत करते हैं, तत्सत है ना आपके कोर्स पे, हाँ कभी बोलना तो उसका भी सारांश बता दूंगा। तो तत्सत पे है, दोनों बैठकर नीचे बातचीत करते होते हैं और बट वृक्ष के नीचे, बरगद के नीचे, तो दोनों क्या बातचीत करते हैं, नहीं ये कितना भयावना वन है। तो वहीं से कहानी की शुरुआत होती है तत्सत की, भयावना वन। पेड़ बोलता है कि, बरगद बोलता है मैंने वन के बारे में नहीं सुना, ये वन कौन है, मैंने शेर के बारे में सुना है, बाघ के बारे में सुना है, भालू के बारे में सुना है, लेकिन ये वन भयावना है, इतना खतरनाक कौन है। वहां से शुरू होती है तत्सत। ठीक है, कभी मौका मिले अगर आप तत्सत पढ़ लिया है ठीक है, वरना आप बताना कमेंट बॉक्स में, मैं जरूर सारांश आपको इसी तरह बता दूंगा। तो यहाँ पर वर्णन किया गया है राम जी जहाँ रहते हैं, बोलते हैं सुहावना वन ही देश है। ये जो सुहावना वन है ना, कितना खूबसूरत लगता है, मानो ये देश है। विवेक उसका राजा और वैराग्य उसका मंत्री है। याद रखना, क्वेश्चन आता है, सुहावना वन जो है देश है, उसका वर्णन करें हैं तुलसीदास के भरत जी देखते हैं सुहावना वन, वाह, हाँ, how beautiful, सुहावना वन जो है वो ही देश है। तुलसीदास वर्णन करते कि सुहावना, जैसे ऐसे प्रतीत होता है कि सुहावना वन जो है ये देश है। आप एक एक पॉइंट लिखते चलिए, सुहावना वन जो है देश है, विवेक उसका राजा है, वैराग्य उसका मंत्री है, यम तथा नियम दो योद्धा हैं। यम, यम के अंतर्गत आता है, यम के अंतर्गत कौन सा आता है, जैसे अहिंसा, सत्य इत्यादि, और यम के अंतर्गत शौच, संतोष, तप इत्यादि आता है। किसके अंतर्गत? नहीं, यम के अंतर्गत। तो ऐसा प्रतीत चलता है कि यम तथा नियम, सॉरी, यम के अंतर्गत अहिंसा, सत्य इत्यादि, नियम के अंतर्गत जो है शौच, संतोष इत्यादि नियम के अंतर्गत। तो ऐसा प्रतीत चलता है कि सुहावना वन ही देश है और इसके जो है विवेक इसका राजा है, वैराग्य इसका मंत्री है। यम तथा नियम दो योद्धा हैं। किसके? इस छोटे से साम्राज्य के। यम और जो है नियम दोनों योद्धा हैं। पर्वत राजधानी है, शांति तथा सुबुद्धि दो सुंदर रानियां हैं। पता चलता है कि ये पर्वत जो है इसका राजधानी है, एक कल्पना की गई है, इतना खूबसूरत जगह था वो कि पर्वत जो है इसकी राजधानी है। और जो है इसके साथ साथ सुबुद्धि और शांति ये दोनों जो हैं सुंदर नारियां हैं, हाँ सॉरी रानियां हैं, ठीक है, रानियां हैं। और वह श्रेष्ठ राजा राज्य से सब अंगों से पूर्ण है, और उस श्रेष्ठ राजा जो है इसका सब अंगों से पूर्ण है, यानी सभी प्रकार के उसमें गुण मिलते हैं। यहाँ पर उसका वर्णन किया गया है, उस सुहावना वर्द राज्य का। वहाँ पर तो कोई साम्राज्य नहीं था, राम जी जो है वनवास पे गए थे, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है, इतना खूबसूरत जगह, ऐसा प्रतीत होता है। ये सारे चीज़ जो बताया कि ये राजा है, ये मंत्री है, ये राजधानी है, ये दोनों रानियाँ हैं और ये दोनों योद्धा हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ जो बताया हूँ इसे नोट्स कर लें। तो केवट तब जो है दौड़कर ऊंचे स्थान पर चढ़ जाता है, जो साथ में होता है दौड़कर ऊंचे स्थान पर चढ़ जाता है और दोनों भुजा उठाकर ऐसे, भुजा समझते हैं हाथ, दोनों हाथ ऐसे उठाकर, दोनों भुजा उठाकर भरत जी को कहने लगता है, हे नाथ, ये जो जामुन आम तमाल के विशाल वृक्ष दिखाई देते हैं ना, कौन से तीन वृक्ष के बारे में बोलता है, जामुन, आम और तमाल, ये तीनों जो वृक्ष दिखाई देते हैं ना, उसके बीच में एक सुंदर बरगद है और उस बरगद का भी हम बट वृक्ष बरगछ जहाँ कोड़ियार के अंदर, उस बरगद का भी वर्णन किया गया कि उसके पत्ते हरे भरे पत्ते हैं, लाल लाल सुंदर फल हैं और उसकी छाया में हर मौसम पे मजा आता है। और वो जो बरगद सुशोभित बरगद है ना, उसके नीचे जो है एक कुटिया है, किसकी? राम जी की कुटिया है। और वहाँ पर लक्ष्मण जी और सीता जी अपने हाथ से बहुत सारे तुलसी के हाँ छोटे छोटे पेड़ लगाए हुए हैं, बहुत सारा तुलसी का गछ है वहाँ लगाए हुए हैं। वो राम जी की कुटिया है। एक कौन केवट वहाँ पर चढ़कर बताता है, उसके पत्ते नीले हैं, बरगद के विषय में जो है वर्णन किया गया है। और वहाँ पर सीता जी ने क्या बताता है वहां पर कि हे गोसाई, ये वृक्ष नदी के समीप है, समीप है। कौन से नदी? पयस्विनी नदी, पयस्विनी नदी, क्योंकि मंदाकिनी पे इन्होंने स्नान किया था। जय श्री राम जी की पनकुटी बनी हुई है, यानी पत्तों की कुटिया बनी हुई है। वहाँ तुलसी के वृक्ष बहुत ही सुंदर पौधे सुशोभित हैं, जिनके कहीं कहीं सीता जी ने और कहीं कहीं लक्ष्मण जी ने लगाया है। इसी बट वृक्ष की छाया में सीता जी ने अपनी कर कमलों से सुंदर वेदी बनाई है, जहाँ मुनि ऋषि बैठते हैं और जो है धर्म का जो है वेद उपनिषद के बारे में जो है आलोचना होती है। फिर आगे क्या होता है ना, श्री रामचंद्र जी के चरण चिन्ह देखकर दोनों भाई इतने खुश होते हैं। वहां से आगे बढ़ते हैं, दूर से दिखाते हैं कि वो देखिए जो है जामुन का पेड़ है ना, उसके बीच में जो बट वृक्ष है कितना सुशोभित होता है। और दोनों भाई जो है शत्रुघ्न और भरत आगे बढ़ते हैं, जहां पर देखते हैं क्या न, श्री रामचंद्र जी के चरण चिन्ह को देखकर दोनों भाई इस प्रकार हर्षित होते हैं, मानो दरिद्र व्यक्ति पारसमणि का पारसमणि पा गया हो। है, इतने खुशी होते हैं उनके चरण चिन्ह देखकर, जहां पर मिल जाता है उनका चरण चिन्ह, इतने खुशी होते हैं जैसे पारसमणि पा गए। एक प्रकार का मणि है पारसमणि। जैसे दरिद्र कोई व्यक्ति जो है, पैसा नहीं है, दरिद्र है और अचानक पारसमणि पा जाए, कितना खुशी होगा। हाँ, तुम्हें अचानक दस करोड़ रुपया मिल जाए, मन में क्या आएगी? ठीक है, बहुत तरह के लालच भी आने लगेंगे। ठीक है, लालच बुरी बला है। देखिए लालची आदमी, एक छोटी सी बात बता दूं एक दो मिनट में, एक याद पड़ गया मुझे। एक लालची आदमी था और जो था वो भगवान की साधना करता था, हमेशा भगवान की उपासना करता था, पूजा करता था, भगवान ऐसा दीजिए वैसा दीजिए वैसा दीजिए वैसा दीजिए। तो इतना भक्ति भावना के बाद भगवान जो हैं स्वयं एक बार विराजमान होते हैं उसके आगे। तो बड़ी हो जाती है वीडियो, तो कंप्लीट कर दें इसे। चलिए और थोड़ा एक दो मिनट में इसे समाप्त करेंगे। अच्छा, तो कभी हाँ, ये लालच बुरी वाला होती है। तो एक दिन क्या होता है, भगवान विराजमान होते हैं और भगवान कहते हैं कि मांग, आज जो है तेरी सारी इच्छा पूरी कर दूंगा, लेकिन एक शर्त, तुझे जो दूंगा तेरे बगल वाले जो साइड वाले पड़ोसी ना, डबल दे दूंगा उन्हें। अगर तू एक बाइक मांगेगा, मुझे बुलेट चाहिए, मुझे हायाबुसा चाहिए, सबको दो दो हायाबुसा दूंगा। एक कार मांगेगा, सबको दो दो कार। एक दस महला बिल्डिंग मांगेगा, सबको दस महला दो दो बिल्डिंग दे दूंगा। तो ये सोच में पड़ जाता है। देखिए लालच बुरी बला है और ईर्ष्या जो है मन से नहीं जाती। कभी आ, मौका मिले मैं ईर्ष्या का वर्गीकरण करूंगा। ईर्ष्या तीन प्रकार की होती है, कभी मौका मिले तो वीडियो बनाऊंगा इस पर। तो ये सोचता है क्या मांगूं, सोचता है कि एक बिल्डिंग मांग लूं, एक अच्छा बंगला मांग लूं। फिर सोचता है अगर एक बंगला होगा, पड़ोस वालों का दो दो बंगला हो जाएगा, मेरा रेपुटेशन क्या रहेगा। सोच सोच कर इसके अंदर ईर्ष्या की भावना इतनी जलने लगती है, ईर्ष्या इतना हो जाता है इसमें, भगवान से कहता है कि हे भगवान आप मुझे कुछ मत दीजिए, आप देंगे, आप जो भी देंगे डबल मिलेगा, तो आप एक काम कीजिए, मेरा एक आंख ही फोड़ दीजिए।
देखिए लालच और ईर्ष्या कैसे, अगर एक आंख फूटेगा तो सबका पड़ोस वालों का क्या होगा, दो दो आंख फूटेगा, सारी संपत्ति किसकी हो जाएगी। तो ये जो है ईर्ष्या और लालच है, ठीक है। तो यहाँ पर कहाँ से हम चले आए थे, कहाँ तक गए थे इस कहानी में, इस कविता में? हाँ, जैसे इतने खुश होते हैं श्री रामचंद्र जी के चरण देखकर दोनों भाई शत्रुघ्न और भरत जो है इतने खुश होते हैं मानो एक गरीब व्यक्ति को पारसमणि मिल गया। याद रखना, पारसमणि मिल गया हो एक गरीब व्यक्ति को। एक क्वेश्चन आते हैं, सारांश बताता हूँ पूरा क्लियर कट, ठीक है। फिर जो है क्या होता है ना, भरत जी ने देखा कि लक्ष्मण जी, हाँ आगे बढ़ते हैं चरण चिन्ह देकर, और कहाँ पहुंच जाते हैं न, राम जी की कुटिया के पास, उनके आश्रम के पास पहुंच जाते हैं। भरत, शत्रुघ्न और निषाद राज जो है पहुंच जाते हैं। और भरत जी वहां पर क्या देखते हैं ना, भरत जी ने देखा कि लक्ष्मण जी प्रभु के आगे खड़े हैं और, और पूछे हुए वचन को प्रेम पूर्वक जो है कह रहे हैं। देखते हैं कि प्रभु श्री राम आगे बैठे हैं और उनके सामने लक्ष्मण जी खड़े हैं और दोनों में बातचीत हो रही है। बड़े प्यार से लक्ष्मण जी उत्तर दे रहे हैं और उनका वर्णन करते हैं। और क्या होता है न, सीता जी सहित श्री रघुनाथ जी भी विराजमान हैं और वेदी पर जो है सीता जी हैं और श्री रघुनाथ जी राम जी जो है वहाँ पर भी है जो है विराजमान हैं। छोटे भाई शत्रुघ्न और सखा निषाद राज सहित भरत जी का मन जो है प्रेम से मग्न हो जाता है। देख लेते हैं कि लक्ष्मण जी सामने खड़े हैं, आगे जो है राम जी बैठे हैं, सीता जी बैठी हैं, सब बैठी हैं। ये दोनों भाई देखते हैं, भरत और कौन, शत्रुघ्न देखते हैं, और दोनों का मन जो है, निषाद राज देखते हैं, सबका मन जो है प्रेम से भर जाता है। हे नाथ रक्षा कीजिए, हे गोसाई रक्षा कीजिए, ऐसा कहकर दंडवत हो जाते हैं। कौन? भरत बोलते हे नाथ रक्षा कीजिए, हे गोसाई रक्षा कीजिए, ऐसा कहकर वहीं पर जो है दंडवत हो जाते हैं, प्रणाम करते हैं। लक्ष्मण जी ने प्रेम सहित पृथ्वी पर मस्तक नवाकर, इसको कौन जान जाते हैं, राम जी सुन नहीं पाते हैं, वहीं पर दंडवत हो जाते हैं शत्रुघ्न और भरत जी। लेकिन लक्ष्मण जी सुन पाते हैं और आवाज़ से लक्ष्मण जी ये अंदाज़ा लगा देते हैं कि भरत जी जो है पीछे प्रणाम कर रहे हैं, दंडवत हो रहे हैं, और सामने लेकिन राम जी हैं जो बातचीत हो रही है। तो एक कर्तव्य छोड़ नहीं पाते कि अचानक विमुख होकर बता दें कि जो पीछे भरत जी हैं या भरत जी की तरफ घूम जाएं अचानक, ऐसा नहीं होता। फिर लक्ष्मण जी राम जी को नतमस्तक करते हैं और राम जी से कहते हैं, हे रामचंद्र जी, पीछे भरत जी जो है आपको प्रणाम कर रहे हैं। और लग, क्या होता है ना, इतना सुनते ही लक्ष्मण जी ने जैसे कहा, ये सुनते ही श्री रघुनाथ जी प्रेम से अधीर हो उठते हैं। राम जी जो है प्रेम से अधीर हो जाते हैं। कहीं वस्त्र गिरता है, कहीं तरकस, कहीं धनुष, कहीं पर जो है बाण गिरता है, सूझबूझ भूल जाते हैं, इधर उधर घुरता है और दौड़ कर आते हैं। दौड़ कर आकर क्या करते हैं, नए लक्ष्मण जी को, सॉरी भरत जी को उठाकर जबरदस्ती अपने सीने से लगा लेते हैं। कौन? रामचंद्र जी जो है अपने सीने से लगा देते हैं, यानी उनको आदर करते हैं, अपना लेते हैं। भरत के मन में जो शंका होती थी कि मुझे जो है अपनाएं या न अपनाएं, क्या करें, ये जो है राम जी जो वहाँ अपना लेते हैं। तो आपको अगर और कुछ वीडियो चाहिए ऐसे सारांश में बताना, आप नाटक उपन्यास मत बोलिए, बहुत बड़ा बड़ा है, तो कुछ भी चाहिए ऐसे कहानी से या फिर जो है आपको कविता से जो भी है मुझे कमेंट बॉक्स पर बता सकते हैं। और अगर आपको क्लियर समझ में आ गया तो भी कमेंट दे दीजिए कि सर जो है सब कुछ समझ में, सुन लीजिए एक दो मिनट, पढ़ाई ख़त्म, बस वीडियो बंद करो, चलो यहाँ से, है, ऐसा थोड़ी ना होता है। आपके लिए मेहनत करके इतना समझा रहा हूँ, दो चार बात मेरी भी सुन लो कम से कम। तो आ, क्या बोल रहा था मैं, हाँ, आपको अगर कोई भी डाउट है, ये, ये जो कविता की जिसकी मैंने सारांश बताया, जिसका मैंने सारांश बताया, तो आप मुझे जो है कमेंट बॉक्स पर पूछ सकते हैं। अगर कुछ कहानी चाहिए ऐसे सारांश में तो आप बोले मैं इस कहानी का भी सारांश कर दूंगा। तो एग्ज़ाम जो है बहुत करीब है, सारे कोर्स कंप्लीट करना जो नहीं है, मुझे भी अपनी ड्यूटी करनी होती है। और ग्रामर कंप्लीट कर चुका हूँ और कुछ बाकी है, जैसे प्रचलित उपसर्ग प्रत्यय बाकी है, संधि बाकी है, कुछ भी बाकी है, मैं कोशिश करता हूँ ग्रामर जो है आपका कंप्लीट कर दूंगा, पूरा कंप्लीट कर दूंगा ग्रामर। और ऐसे सारांश अगर चाहिए आप मुझे वीडियो पे बता सकते हैं। चलिए, आप लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है, बहुत खुशी मिल रही है मुझे। वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं और एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, जय हिंद।